मेरा नेताओं से मतबेत था तथा अब तक है ये मेरे 28 फरवरी 1935 के सावरकर के नाम पत्र से भली भाती विदित होता है आज भी मेरे वही विचार है गांधी जी से मेरी शत्रुता नहीं थी लोग कहते हैं कि पाकिस्तान योजना में उनका मन शुद्ध था मैं ये बताना चाहता हूँ कि मेरे मन में देश प्रेम के अतिरिक तक कुछ न था मुझे इस कारण हाथ उठाना पड़ा कि पाकिस्तान बनने पर जो भरंकर घटनाएं हुई उनके उत्तरदाई केवल गांधी जी थे मुझे ये पता था कि हत्या के बाद लोगों के विचार मेरे विशे में बदल जाएंगे समाज में मेरा जितना अधर है वो नश्ट हो जाएगा मैं जानता था कि समाचार पत्र बुरी तरह मेरे निंदा करेंगे किन्तु मैं नहीं ज्यानता था कि अगबार इतने पतित हो जाएंगे कि सक्त्य का गला घोड़ देंगे समाचार पत्रों ने कभी निश्पक्षटा से नहीं लिखा यदि वे देश के हित का अधिक ध्यान रखते और एक मनुष्य की व्यक्तिकत इच्छाओं को कम ध्यान देते तो देश के नेता पकिस्तान स्विकार न करते समाचार पत्रों की ये निथी थी कि लीडरों की गल्तियों को प्रकट न होने दिया जाए देश का विभाजन इससे सरल हो गया ऐसे भरष्ट समाचार पत्रों के दर से मैंने अपने निष्चे की दुड़ता को विचलित नहीं होने दिया कुछ लोग कहते हैं कि यदि पाकिस्तान न बनता तो आजादी न मिलती मैं इस विचार को ठीक नहीं मानता लीडरों ने अपने पाप को छिपाने के लिए ये बहाना बनाया है गांधिवादी कहते हैं कि उन्होंने अपनी शक्ती से स्वराज़ पाया यदि उन्होंने अपनी शक्ती से स्वराज़ लिया है तो उन्होंने हारे हुए अंग्रेजों को पाकिस्तान की शर्त क्यों रखनी दी और शक्ति से क्यों न रोका मेरी विचार से महात्मा और उनके अनुयाईयों की एक ही पॉलिसी रही और वो ये कि पहले यवनों की मांग पर विरोध दर्शाना फिर हिचक दिखाना और अंत में आत्म समर्पन कर देना इसी प्रकार पाकिस्तान की रूप रेखा स्विकार कर ली गई 15 अगस 1947 को छलप पुरवक पाकिस्तान स्विकार कर लिया गया पंजाब, बंगाल, सिमा प्रांथ और सिंध के हिंदूं का कोई विचार नहीं किया गया देश के तुकड़े करके एक मज़वी धर्मनिष्ठित मुसलिम राज्य बना दिया गया मुसल्मानों को अपने अराश्ट्रिय कारियों का फल पाकिस्तान के रूप में मिल गया गांधिवादी नेताओं ने उन लोगों को देश द्रोही सामप्रदाई कहे कर पुकारा जिनोंने पाकिस्तान का विरोध किया था और पाकिस्तान स्वयम स्विकार करके जिना के सब बात मानती। इस दुर्घटना से मेरे मन के शांती भंग होगा। अंधिवादी कहते रहे कि हिंदूं को पाकिस्तान से नहीं आना चाहिए और वही रहना चाहिए। इस प्रकार हिंदू मुसल्मानों के चंगुल में फस गए और विकट विपत्यों के शिकार हुए। जब मुझे इन घटनाओं की याद आती है तो मैं काप उठ्था हूँ। प्रति दिन सहस्त्रों हिंदूं का संभार होता था। 15,000 सिखों को गोलियों से भून दिया गया। हिंदू स्रियों को नगन करके जलूस निकाले गए। उनको पशों के भाती बेचा गया। लाखों हिंदूं को धर्म बचा कर भागना था। 40 मिल लंबा हिंदू निराशृतों का जथा हिंदूस्तान की ओर आ रहा था। हिंदूस्तान शासन इस भयानक गृत्य का कैसे भयानक निबारन करता था। उन निराशृतों को वायू यान से रोटियां पहिए। भारत सरकार पाकिस्तान से अत्याचार रोकने के लिए अनरोध करती या धंकी देती कि यदि पाकिस्तान में अत्याचार बंद नहीं हुआ तो भारत में भी मुसल्मानों के बुरी दशा होगी तो इतने अत्याचार नहोते भारत सरकार गांधीदी के इशारों पर चलती थी और उसके नीती कुछ और ही थी यदि पाकिस्तान के हिंदों की रक्षा के लिए समाचार पत्र कुछ लिख देते थे तो ये अर्थर लिया जाता था कि वे हिंदु मुसल्मान में मतभेफ फैराने का प्रैत्न कर रहे हैं ऐसे कारियों को अपराध माना जाने लगा और प्रेस इमर्जेंसी एक्ट की धाराएं लागू करके एक के बाद एक दुसरी जमानत मांगी जाने लगी मुझे भी अनेक नोटिस मिले और सोला हजार रुपे की सुरक्षित निधी तक मांगी गई श्री मुरार जी देशाई के न्यायाले बयान के अनुसार ऐसी 900 घटनाएं हुई इतना ही नहीं जब प्रेस प्रतिनिधी मंडल मुरार जी से मिलने गया तो उन्होंने उनकी एक न सुनी इस प्रकार मुझे आशा न रही कि गांधिवादी कॉंग्रेस सरकार पर शांतिमे ढंग से दबाव डाला जा सकता है जब इस प्रकार की घटनाएं हो रही थी तब पाकिस्तान या मुसलमानों के विरद गांधी जी ने एक भी शब्द नहीं कहा हिंदु जातिया और सौस्कृति को मिटाने के लिए मुसलमानों ने जो अत्याचार किये उनका मूल कारण गांधी है यदि भारत की राजनिती को भली हाती समाला जाता तो ऐसा हिंदु संभार कभी न होता जैसा अब हुआ और जिसका उधारन इतिहास में कही नहीं मिलता सबसे महत्वपुर्ण बात ये है कि मुसलमानों से संबंद रखने वाली समस्याओं में गांधी जी ने कभी जनता के विचारों की ओर ध्यान नहीं दिया गांधी जी की अहिवसा की आड में इतना रख्तपात हो चुका था कि जनता पाकिस्तान के पक्ष में किसी भी विचार का स्वागत करने के लिए तैयार न थी स्पष्ठ था कि जब तक पाकिस्तान में धर्मांद मुसलमान राज्य है तब तक भारत में शांती नहीं हो सकती फिर भी गांधी जी इस प्रकार का प्रचार कर रहे थे और इस तरह के विचार पाकिस्तान के पक्ष में फैला रहे थे जैसा कर सकने में कोई कटर लिगी नेता भी सफल न हो पाता इनी दिनों में उन्होंने आमरन अंशन की घोशना करते हुए जो शर्ते रखी वे सब भी केवल हिंदों के विरुद और मुसल्मानों के पक्ष में थी गांधी जी के अंशन की जो शर्ते थी उनमें पहली ये थी कि दिल्ली की मस्जिदों में रह रहे हिंदू शर्नार्थियों को बाहर निकाला जाए और मस्जिदें मुसल्मानों को सौंप दी जाए गांदी जी ने अपनी शर्त, सरकार और अन्य नेताओं को अंशन के धंकी दे कर स्विकार कराई जिस दिन ये घटना हुई, उस दिन मैं दिल्ली में था मैंने देखा कि किस प्रकार गांदी जी की जित को पुरा किया गया वे शित के दिन दे गांधी जी ने अंशन खोला उस दिन वर्षा हो रही थी ऐसी असाधरन सर्दी और वर्षा में अच्छे स्थानों पर रहने वाले लोग भी कांप रहे थी उस समय निराश्रि शरणार्तियों के कुटुमब के कुटुमब मज़िदों से सर्दी के मारे कांपते हुए निकाले गए उनकी रख्षा का कोई प्रबंद नहीं किया गया कुछ शरणार्थी जो कुटुम्ब और स्त्रियों सहीद बिरला हाउस गए और उन्होंने नारे लगाए गांधी जी हमें स्थान दो उस भव्य भवन में रहने वाले गांधी तक उन निराश्रितों की आवाज नहीं पहुंच सके मैंने एद्रुष्य आपने आखों से देखा जिसे देखकर कठोर से कठोर व्यक्ति का रिधय भी पिखल जागा मेरे मस्तिश्क में इससे अनेक विचाराने लगे मैंने सोचा कि क्या शरणार्थियों ने प्रसंद्नता से इन मस्जिदों में डेले डाली थे नहीं नहीं गांधी को भी उन स्थितियों का पूरा पता था जिनसे बात देहोकर उन्हें अपने घर छोड़कर इन मस्जिदों की शरण लेनी पड़ी पाकिस्तान में एक भी मंदिर या गुरुद्वारा सुरक्षित नहीं रहा शरणार्थियों ने अपनी आखों से देखा था कि किस प्रकार मुसल्मानों ने केवल हिंदु मंदिरों और गुरुद्वारों को अपवित्र किया जो हिंदु शर्णार थी दिल्ली शरण लेने के लिए आये थे उन्हें यहां कोई स्थान नहीं मिला इसमें अश्चर की क्या बात है यदि उन लोगों ने पेड़ों के नीचे और गली कुचों में न पड़े रहेकर पंजाब में बीती हुई दुरगटनाओं को स्वरण करके दिल्ली की वेर्थपड़ी मस्जिदों में शरण ले मेरे विचार में इस प्रकार मस्जिदे मानवता की भलाई के लिए काम आ रही थी गांदी जी ने निश्चे किया कि मस्जिदों को खली कराये जाए वहां उनके रहने का दुसरा प्रबंदक क्यों नहीं कराया उन्होंने पाकिस्तान के मंदिर हिंदों को सौपने की मांग क्यों नहीं की जिससे पता चलता कि गांदी वस्तुता अहुंसा के पूजारी है हिंदों मुस्लिम एकता के इच्छुक है और उनमें निश्पक्ष आत्मशक्ती है गांदी ने पूरी चलाकी की और अपने अंशन को खोलने के लिए पाकिस्तान के लिए एक भी शर्त न रखी यदि वे रखते तो संसार देखता कि गांदी जी अंशन करते हुए स्वर्ग सिदार जाते और पाकिस्तान के एक भी मुसल्मान को लेश मात्र दुख न होता उन्होंने अपने अन्हों से देख लिया था कि उनके वरत का जिना पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता और लीग उनकी आत्मशक्ति की परवान नहीं करती अंत में ये कहना अनुचित न होगा कि गांदी के फूल याने अस्थी भारत और विदेशों की बहुत सी नदियों में बहाए गए परन्तु ये अस्थी पाकिस्तान के सिंधु नदी में नहीं बहाई जा सकी इस संबन्द में पाकिस्तान में भारत के राजदूर श्रीयूत श्रीप्रकाश्षी का प्रयत्न निश्फल रहा अब 55 करोड रुपयों की बात लीजिए उपप्रधान मंत्री का निवेदन देखिए गांधी जी ने स्वयम कहा है कि किसी गवर्मेंट से उसका निर्णे बदलवाना कठिन हो जाता है लेकिन भारत सरकार ने गांधी जी के अन्शन के कारण पाकिस्तान को 55 करोड रुपय न देने का अपना निर्णे बदल दिया गांधी जी का 21 जन्वरी 1948 का प्रार्थना प्रवचन देखिए सरकार ने 55 करोड रुपय न देने का निर्णे जन्ता के प्रतिनिदी होने के नाते किया था लेकिन गांधी जी के अन्शन ने इस निर्णे को बदल दिया तब मुझे ये ग्यात हुआ कि गांधी जी की पाकिस्तान परस्ती के आगे जन्ता के मत का कोई महत्व नहीं है अपने प्रतिवृत्त के पहले खंड के प्रुष्ठ 143 पर नयमुर्थी कपूर ने उस समय वृत्त पत्रों में छपी प्रक्रिया का एक उधारन दिया है अनुच्छे 12A 45 इस तरकार है बंबरी के साप्ताहिक नेशनल गारडियन ने अपने 17 जन्वरी 1947 के अंक में नेरू शासन से हिंदुस्तान की घोर वंचना पाकिस्तान धौस से जो पाना सका वो गांधी जी के हट्टाग्रह से पा सका इस शिर्षक के नीचे दिया था अपने राष्ट्रिय जनों का जिससे नरसंवार होगा वो पैसे देने का कुरत्य हम नहीं करेंगे ऐसी गर्जना चल रही थी और सरदार वल्लभाई के धौस को और दबाव में भीक नहीं डालेंगे ऐसे विरत्व के शब्द सुनने में आते थे इतने में ही गांधी ने अंशन करके पाकिस्तान को करोडों रुपे देने को नहरु शासन को बाध्य किया पच्पंद करोड प्रदान की स्विकृति से लोग कैसे प्रक्षुद थे इसका ये उधारन है मुसल्मानों ने स्वतंतरदा अंद configured का विरोद किया इसलिए पाकिस्तान बना जिनोंने पाकिस्तान का पक्ष लिया उनको पांच्वेस तंबिक कहा गया है उनकी निंदा की गई है परंदु मेरी दुष्टी में गांधी जी ने पाकिस्तान का पक्ष सबसे अधिक लिया और कोई शक्ति उनको रोक नहीं सके इस थिती में हिंदूं को मुसल्मानों के अत्याचारों से बचाने का एक ही उपाय था कि गांधी का अंत कर दिया जाए गांधी जी राष्ट्र पिता के नाम से पुकारे जाते हैं जो अत्यंत सम्मान का पद है पर वे पिता का करतव्य पालन करने में और सफल रहे उन्हों ने तो बड़ी निर्दैता से राष्ट्र के दो टुकड़े कर दिये यदि वे सच्ची आत्मा से पाकिस्तान का विरोध करते तो लीग कभी भी इतनी सुधुड़ता से ये मांग न रख पाती और अंग्रेज पूर्ण प्रहत्न करके भी इसे न बना पाते देश की जनता पाकिस्तान बनाने की घोर विरोधी थी पर गांधी जी ने जनता को धोका दिया और मुसल्मानों के पाकिस्तान का पिता सिध्ध किया है इसलिए मैंने भारत माता का एक पुत्र होने के नाते अपना करके वे समझा कि ऐसे व्यक्ति का अंत कर दिया जाए जिसको कहा तो जा रहा है राष्ट्र पिता किन्तु जिसने मात्र भूमी का विभाजन करने में सरवाधिक हाथ बटाया है हैदरावाद की समस्या का भई यही इतियास है निजाम के मंत्रियों एवं रजाकारों ने जो अत्याचार हिंदूं पर किये उनका वर्णन करने की आवश्यक्ता नहीं है वहाँ के प्रधान मंत्री लायक अली जनवरी 1948 के अंतिम सप्ता में गांधिजी से मिले थे शिगर ही पता लग गया कि गांधिजी का व्यवहार इस विशे में भी विचित्र है जिस प्रकार उन्होंने सुरावर्दी को अपनाया था उसी प्रकार कासिम रिजवी को भी दब्तक पुत्र समझ कर व्यवहार करेंगे ये बिल्कुल सपष्ट था जब तक गांधिजी जीवित थे तब तक सरकार हैदराबाद के विरुध कुछ न कर सकी यद जबी वो पूर्ण अधिकार और शक्ति संपन्न थी यदि गांधिजी के जीवन में ही भारत सरकार हैदराबाद में सेना या पुलिस की कोई कारवाई करने का निश्चे करती देने का निरने वापिस लेना पड़ा था जब गांधिजी अन्शन ठान ले दे तो उनको बचाने के लिए सरकार को उनकी इच्छा नुसार चलना पड़ता गांधिजी की अहिंसा उस सिव्व की अहिंसा है जो उस समय अहिंसा का पुजारी हो जाता है जब वो सहस्तरो गायों को खापी कर ठक जाता है कानपूर में गणेश शंकर विद्यार्थी को मुसल्मानों ने निर्दैता से मार दिया था गांधिजी उनका उधारन देकर कहते थे कि कि इस प्रकार अहिंसा पर चल कर अपना बलिदान कर देना चाहिए मेरा विश्वास है ये अहिंसा यानि नकुल सकत्व देश को नश्ट कर देगी और पाकिस्तान भारत पर अधिपत्य जमा लेगा मुझे स्पष्ट दिखाई देता था कि यदि मैं गांधिजी का वध करूँगा तो मैं जड़ मुल्ख से नश्ट कर दिया जाऊंगा लोग मुझसे घृणा करेंगे मेरा सम्मान जो मुझे प्राणों से अधिक प्री है नश्ट हो जाएगा किन्तु साथ में मैं ये भी जानता था कि गांधिजी सदा के लिए विदा हो जाएंगे तो देश की राजनिती में शस्त्र प्रयोग और प्रतिकारात्मक कारवाही को स्थान मिलेगा देश शक्तिशाली होगा मैं अवश्य मरूंगा किन्तु देश अक्त्याचारों से मुक्त होगा सब मुझे मूर्ख कहेंगे पर देश ऐसे मार्ख पर चलेगा जो उचित होगा यही सोचकर मैंने गांधिजी का अंत करने की ठानी मैंने अपना निर्णे किसी को नहीं बताया 30 जनवरी 1948 के दिन मैंने गांधिजी का वध किया मेरे पास कहिने को और कुछ नहीं है यदि देश भक्ती पाप है तो मैं पाप मानता हूँ मैंने पाप किया है यदि प्रशंसनी है तो मैं अपने आपको उस प्रशंसा का अधिकारी समझता हूँ मुझे विश्वास है यदि मनिशों द्वारा स्थापित न्यायले से उपर कोई और न्यायले होगा तो उसमें मेरे कार्य को अपराध नहीं समझा जाएगा मैंने देश और जाती की भलाई के लिए ये काम किया है मैंने उस व्यक्ति पर गोली चलाई जिसकी नीती से हिंदूं पर घोर संकट आये और हिंदू नश्ट होए वास्तों में मेरे जिवन का उसी समय अंत हो गया था जब गांधी जी पर गोली चलाई थी उसके पश्चात मैं अनासक्त जिवन बिता रहा हूँ मेरे लिए संतोष का विशे है कि मुझे कोई पश्चात ताप नहीं है हैदराबाद की समस्या में अकारन देर हो रही थी सरकार ने गांधी जी के मृत्यू के बाद शस्त्र शक्ति से इस समस्या को ठीक रूप से सुलजा दिया है भारत की अधुनिक राजनीती और सरकार अभी तक तो ठीक प्रकार से चलती हुई जान पड़ रही है ग्रह मंत्री ने कहा है कि देश के पास प्रचूर युद्ध सामगरी होनी चाहिए ऐसा विचार प्रकट करते हुए उन्हें ये नहीं कहा कि वे गांधी जी के सिधानतों पर चल कर ये सब कुछ करेंगे यदि वे ऐसा कहें तो केवल अपने मन के संतोष के लिए कहेंगे ये याद रखना चाहिए कि यदि आधुनिक शस्त्रों का प्रयोग करके ये कहा जाए कि गांधी जी के अहुंसा सिधानत पर चला जा रहा है तो हिटलर, मुसोलिनी, चर्चिल या रुजवेल्ड के देश रक्षा के धंग और गांधी जी के अहुंसा सिधानत में कोई भेद नहीं रह जाएगा मैं ये मानने को तयार हूँ कि गांधी जी ने देश के लिए बहुत कष्ट उठाए उन्होंने जन्ता में जागूर्टी पैदा की उन्होंने स्वार्थवश कुछ नहीं किया परंतु दुख ये है कि वे इतने मांदर नहीं थे कि अहुंसा के हार को स्विकार कर लेते मैंने दूसरे भारती देश भक्तों और नेताओं के भी चरित्र पढ़े हैं जिन्होंने गांदी जी से अधिक बलिदान किये हैं कुछ भी हो गांदी जी ने देश की जो सेवा की है उसके लिए मैं उनका आदर करता हूं उन पर गोली चलाने के पुर्व मैं उनके सम्मान में इसलिए नतमस्तक हुआ था किन्तु जन्ता को धोका देकर पुज मात्र भुमी के विभाजन का अधिकार किसी बड़े से बड़े महात्मा को नहीं है गांदी जी ने देश को चल कर देश के टुकड़े किये क्योंकि ऐसा न्यायले या कानुन नहीं था जिसके आधार पर ऐसे अपराधी को दंड दिया जा सकता इसलिए मैंने गांदी को गोली मारी उनको दंड देने का केवल यही एक तरिकार रह गया था यदि मैं यह न करता तो मेरे लिए अच्छा ही होता परंतु स्थिती बहुत खराब हो गई थी और मेरे रिधे में इतना अधिक शोब था कि मैंने सोचा कि गांदी जी को स्वाभाविक मृत्यू से नहीं मरने देना चाहिए संसार को पता लग जाए कि इस गती ने अन्याय पुर्वक राष्टर के साथ चल करके भयानक रूप से देश के एक संप्रदाय का जो पक्ष लिया है उसका दंड भोगना पड़ा मैंने इस समस्या का अंत इसी प्रकार करना चाहा क्योंकि इसी से लाखों निर्दोश हिंदूं का जीवन बच सकता था गांधी जी की जो अहम मही प्रवुरुत्ती इस पवित्र भूमी के पुत्रों के लिए घातक सिद्ध होई उसके लिए भगवान उन्हें क्षमा करे मेरी न किसी से कोई शत्रुता है न किसी के प्रती कोई दुरभावना ये मैं अवश्य कहता हूं कि इस सरकार के लिए मेरे रिधे में कोई आदर न था क्योंकि ये अनुचित रूप से देश के शत्रों के हाथ मजबुत कर रही थी मैं देख रहा था कि ये नीतिक गांधी के कारण थी अब ऐसे व्यक्तिक अंत हो जाने के बाद वो राष्ट्र निर्मान की योजनाओं पर कार्य करने के लिए स्वतंत्र है किन्तु मुझे ये कहते दुख होता है कि प्रधान मंत्री नहरू के भाषणों और कार्यों में बड़ा अंतर है वे धर्म निर्पिक्षिता के आधार पर राष्ट्र निर्मान की बाते करते हैं जबकि उन्होंने स्वयम पाकिस्तान को धार्मिक आधार पर स्विकार किया है उन्हें सोचना चाहिए था कि सामप्रदाइक आधार पर बनाया हुआ पाकिस्तान भारत के लिए लाबधायक न होगा फिर भी सब कुछ सोचने के पश्चात मेरे रुधे ने कहा कि गांधी जी के विरुध काम करना चाहिए किसे ने मुझे पर इस संबंद में कोई दबाउन नहीं डाला और नहीं कोई डाल सकता था आप मेरी इस भावना को जिस प्रकार देखना चाहे देखे और इस भावना के परणाम स्वरुख मेरे के हुए इस कार्य को देखकर जो दंड उचित समझे दे इस विशे में कुछ कहने के मेरी इच्छा नहीं है मैं किसी प्रकार की दया नहीं चाहता मैं ये भी नहीं चाहता कि मेरी और से कोई दया की याचना करे इस अभियोग में बहुत से मनुश्यों को मेरे साथ इस अपराध में ले लिया है उन पर आरोप है कि उन्होंने शडियंत्र रचा इस विशे में मैं पहले ही कह चुका हूँ कि इस कार्य में मेरा कोई साथी नहीं था स्वयम मैं और केवल मैं ही इसका उत्तरदाई हूँ यदि दूसरे लोग इसी दोश के लिए नहीं खड़े किये जाते तो मैं अपने लिए बचाव भी न करता न्यायलाय को मालूम है कि 30 जनवरी 1948 के कृत्य से सम्मंदित साक्षिदारों की परिपरिक्षा याने क्रॉस एग्जामिनेशन न ली जाए ऐसी मेरी इच्छा थी और मेरे विधिग्यों को भी मेरा वैसा अगरह रहा था इससे मैं अपने लिए बचाव नहीं कर रहा ये स्पष्ट होगा मैं इस बात को पहले ही बता चुका हूँ कि बीश जनवरी को मैं शांति में प्रदर्शन के पक्ष में न था अपने सिध्धामतों का पचार करने के लिए ये उपाय मुझे वेर्थ परतित होता था फिर भी मैंने प्रार्थना सभा में होने वाले उस प्रदर्शन में सम्मिलित होना स्वीकार कर लिया यद्यभी इसमें सम्मिलित होने की मेरी अंतरी किछान न थी दैवयोग से मैं उसमें सम्मिलित न हो सका और किसी कारण से जब ये प्रैत्न सफल भी नहीं हुआ तब मुझे बड़ी निराशा हुई आपते और अन्य लोगों ने पुना, बंबई, ग्वालियर में स्वयम सेवकों के लिए जो परिश्रम किया था उसका कुछ भी फल नहीं निकला तब गांधी जी के वध के अतिरिक्त मेरे लिए दुसरा मार्ग नहीं रह गया था इनी विचारों में खोया हुआ जब मैं दिल्ली के शरणार्थी कैम में घूम रहा था तो मुझे एक फोटोग्राफर मिला, जिसकी कमर में कैमेरा लटक रहा था उसने मुझे फोटो उतरवाने के लिए कहा, वो शरणार्थी ही प्रतित होता था मैंने फोटो खिच्वा लिया, जिस समय में स्टेशन पर आया, मैंने अप्टे को दो पत्र लिखे जिसमें अपनी मानसिक दशा का वरणन किया, और अपने फोटो भी भेज दिये नानारों अप्टे से प्रेश और पत्र के क्षेत्र में मुझसे घनिष्ठ सम्मंद थे उन्हें मैंने एक पत्र व्यक्तिकत पते पर भेजा, और दूसरा हिंदु राष्ट्र कार्या लेके पते पर अंत में मैं ये कहना चाहता हूँ, कि जो वक्ते वे मैंने दिया है, वो सत्य और शुद्ध है प्रत्यक बाद संदर्व ग्रंधों को देख कर तैयार की गई है मैंने सरकारी समाचार पत्र, इंडियन एर बुक, कॉंग्रेस का इतिहास, गांधी जी की आत्म कथा समय समय पर प्रकाशिक कॉंग्रेस के बुलेटिन, यंग इंडिया और हरिजन की फाइले और गांधी जी की प्रार्थना सभा के भाशनों से ये वक्तव्य तयार करने में सहायता लिया है मैंने लंबा वक्तव्य इसलिए नहीं दिया है कि लोग मेरे कार्यों को सरा है भग्वान करे हमारा देश फिर अखंड हो और जनता उन विचारों का त्याग करे जो अक्तियाचारी के आगे जुकने की प्रेरना देते हैं भग्वान से यही मेरी अंतिम प्रार्थना है मेरा वक्तव्य अब समाप्त हो चुका है आपने इसे ध्यान से सुना और सुविधाएं दी उसके लिए मैं कृतग्य हूँ जिनोंने इस बड़े अभियोग में मुझे कानुनी सहायता दी और जो पुलिस ओफिसर इस अभियोग से सम्मंदित है उनके प्रती मेरे रुधे में कोई दुर्भावना नहीं है मैं उनके सब व्यभार के लिए उनका भी कृतग्य हूँ जेल के अफिसरों को भी धन्यवाद उन्होंने मेरे साथ बहुत अच्छा व्यभार किया है ये सत्य है कि मैंने तीन-चार सोन लोगों के बीच दिन के समय गांधी पर गोलिया चलाई मैंने भागने का कोई प्रैत्न नहीं किया वास्तों में भागने का विचार मेरे मस्तिश्क में आया ही नहीं मैंने अपने उपर गोली चलाने का प्रैत्न भी नहीं किया आत्मघात करने का मेरा कभी विचार न था क्योंकि मैं अपने विचारों को खुले न्यायले में प्रकट करना चाहता था अलोचनाओं के बावजूद भी मैंने जो कृत्य किया उसके नैतिक पक्षपर मेरी आत्मा कभी विचलित नहीं हुई मुझे किंचित भी संदेन नहीं कि भविश्य में सक्चाई और इमानदारी से इतिहास के इस अध्याय को इतिहासकार लिखेंगे तो वे मेरे कालियों और उसके परणाम का सही मुल्यांकन करेंगे अखंड भारत अमर रहे वंदे मातरं दिल्ली आठ नवंबर 1948 नतराम विनायक गोड़से अभियुक्त क्रमांक एक